राधे राधे दोस्तों, आज मैं आपके लिए पनीर की एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। ये है thecha paneer. ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ही ज़्यादा चटपटी है। अगर आप चटपटा खाने के शौकीन हैं तो ये सब्ज़ी सिर्फ आपके लिए है। अगर ये सब्ज़ी आप घर पे बनाएंगे तो रेस्टोरेंट का खाना भूल जाएंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने दो प्याज ले लिए हैं। दो प्याज को इस तरीके से मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया है। बहुत छोटा नहीं करना है, बस इसी तरीके का करना है। अब मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को मैंने इस तरीके से स्क्वायर काट लिया है। आप चाहें तो किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अब देखिए पनीर हमारे कट चुके हैं। अब गैस ऑन कर ली है और पैन को गैस के ऊपर चढ़ा देंगे। अब मेरे घर में लाइटर ख़राब हो गया था तो मैंने माचिस से ही जलाया है। देखिए अब पैन गर्म होने के लिए रख दिया था। एक चम्मच उसमें बटर डालेंगे। बटर डालने के बाद हमने जो पनीर के टुकड़े काट के रखे थे वो इसी में डाल देंगे। बहुत हल्के हाथ से इसको चलाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा चलाएंगे। अब इसके ऊपर चुटकी भर लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक चुटकी नमक डालेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालना है। और वापस से मिर्च और नमक को पनीर में मिक्स कर देंगे। देखिए पनीर में नमक और मिर्च अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम दूसरी प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। पनीर को मैंने बाहर निकाल लिया है। फिर से उसी पैन में हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, दो तेज़ पत्ता डालेंगे, आधी चम्मच मैंने काली मिर्च ली है, दो दालचीनी ली है, चार लौंग लिया है, दो छोटी इलायची। अब थोड़े से मूंगफली के दाने डालेंगे। आप अगर चटपटा कम खाते हैं तो आप काली मिर्च को कम भी कर सकते हैं। काली मिर्च चार पाँच ही डालेंगे फिर भी चल जाएगा। बारह मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं और छः हरी मिर्च ली है। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए इन चीज़ों को अच्छे से भून लेना है और कटे हुए प्याज को मैंने डाल दिया है। एक चम्मच मैंने खसखस ली है, उसको भी इसी में डाल देंगे और साथ में भून लेंगे। अब इसके ऊपर मैंने थोड़े से काजू डाले हैं और थोड़ी सी हरी धनिया डाली है। काजू मैंने छः या सात लिए हैं, ज़्यादा नहीं लिए हैं। और हरी धनिया को भी इसके साथ में हल्का सा भून लेंगे। और हाँ, इनको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा भूनना है। देखिए सब चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। गरम-गरम पीसेंगे तो ग्राइंडर जार में से सारी चीज़ें बाहर आ जाएंगी। अब देखिए सब मसाला ठंडा हो गया है और मैंने ग्राइंडर जार में सबको निकाल लिया है। अब इसमें हम बहुत थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। अब इसमें हम ढक्कन लगाएंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। मसाला हमारा पीस गया है। फिर से हम पैन गरम होने के लिए रख देंगे। दो चम्मच मैंने शुद्ध घी डाला है, आधा चम्मच जीरा डाला है और जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है। आधी चम्मच मैंने हल्दी ली है, एक छोटी चम्मच मैंने पिसे धनिया का पाउडर लिया है। अब जो मसाला हमने पीस के रखा था उसको डाल देंगे।
देखिए, मसाले में मैंने सभी thecha को डाल दिया है। अब इसको हम थोड़ा सा चलाएंगे जिससे कि नीचे लगे नहीं। अगर इसमें काजू और मूंगफली का पेस्ट पड़ा हुआ है तो नीचे चिपक सकता है। थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और फिर से इसको चलाएंगे। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। मैंने ग्राइंडर जार में ही थोड़ा सा पानी डाल के धो लिया था, उसी को डाल दिया है। अब फिर से इसको थोड़ा सा चलाएंगे। अब इसमें हम आधा कप दही डालेंगे। दही मैंने पहले ही फेंट के रख लिया था। अब दही को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। अब मसाले में दही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम एक बड़ा चम्मच कांदा लहसुन का मसाला डालेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर इसमें कांदा लहसुन का मसाला नहीं डालेंगे फिर भी टेस्ट अच्छा आएगा। वैसे कांदा लहसुन का मसाला हर जगह मिल जाता है। अब इसको हम ढक्कन लगाएंगे और घी ऊपर आने तक पकने देंगे। अब देखिए थोड़ी देर हो चुकी है और घी ऊपर आ गया है, मसाला भी हमारा अच्छे से पक गया है। अब इस पे हम अपने स्वादानुसार नमक डालेंगे। आप जैसा खाते हैं उस हिसाब से डालिएगा। आधी चम्मच मैंने गरम मसाले का पाउडर डाला है, उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब उस पर हम एक कप दूध डालेंगे और एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी और दूध डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप अगर दूध नहीं डालना चाहते हैं तो थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे और मलाई भी डाल सकते हैं। तो मैंने दूध ही डाल दिया है। अब जो पनीर हमने भून के रखा हुआ था उसको इसी ग्रेवी में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पनीर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ढक्कन लगाएंगे और पनीर को थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। मुश्किल से दो मिनट तीन मिनट ही लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए हमारी सब्ज़ी अब बिल्कुल बन के तैयार है। देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। दोस्तों आप अपने घर में ये बनाएंगे तो इसका स्वाद कभी नहीं भूल पाएंगे। आप अपने घर वालों को इसको ज़रूर बना के खिलाइएगा। आप thecha paneer को रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ, भाकरी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। जिसके साथ पसंद करते हैं उसके साथ खा लीजिएगा। दोस्तों चलिए हमारी सब्ज़ी तो रेडी है। सब्ज़ी को हम साइड में रख देंगे। अब हम पराठा बना लेते हैं। आटा मैंने पहले ही गूंद के रख दिया था। अब आटे की लोई को ले लिया है, उसको थोड़ा सा बेलेंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। आप घी से भी सेक सकते हैं, जिससे पसंद है उसके साथ में बनाइएगा। इसको हम चार फोल्ड में मोड़ लेंगे। अब इसको हम स्क्वायर बेल लेंगे।
देखिए पराठा भी हमारा बिल चुका है। अब तवा गरम होने के लिए रख दिया है, इसको हम तवे के ऊपर डाल देंगे। थोड़ा सा तेल लगाएंगे और तेल लगा के अच्छे से पराठे को सेक लेंगे। पराठा भी अच्छे से सिक गया है। अब खाना हमारा पूरी तरीके से रेडी है। दोस्तों इस सब्जी को आप मेरे कहने से ज़रूर बनाइएगा, यकीन मानिए आपको ये सब्जी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। ये और paneer ki sabji से बिल्कुल अलग है। यकीन मानिए इतनी टेस्टी सब्जी बनी है कि आप होटल जाना भूल जाएंगे। आपको दोस्तों ये सब्जी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।